नमस्कार, आप देख रहे हैं Aaryaa News और मैं हूं आपके साथ प्रियंका तिवारी। हमारे इस खास पेशकश आपड़ो उत्तराखंड में आप सभी का स्वागत है। खबरों की ओर रुख करेंगे। मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने अमरनाथ यात्रा मार्ग पर फंसे उत्तराखंड के श्रद्धालुओं की मदद के लिए जम्मू कश्मीर प्रशासन से अनुरोध किया है। मुख्यमंत्री ने रक्षा मंत्री Rajnath Singh से भी फोन पर बात की। उन्होंने कहा कि अमरनाथ में फंसे लोगों को सुरक्षित निकालने के लिए हर स्तर पर प्रयास किए जा रहे हैं। प्रभावितों को हर संभव मदद दी जाएगी। सीएम ने कहा कि केंद्र सरकार पूरी प्रतिबद्धता के साथ सभी श्रद्धालुओं को सुरक्षित वापस निकालने के लिए तत्परता से कार्य कर रही है। ऊर्जा निगम में तबादलों पर लगातार सवाल उठने लगे। कई प्रशिक्षु अधिकारियों की तैनाती निरस्त हुई है। 6 लेखाधिकारियों के तबादले 17 जून को पर्वतीय क्षेत्रों में हुए और 4 जुलाई को फिर बदल गए। बिजली विभाग के अधिकारी और कर्मचारी पहाड़ चढ़ना ही नहीं चाहते। ऊर्जा निगम ने 17 जून को 7 लेखाधिकारियों की पहली तैनाती मुख्यालय से हरिद्वार और रुड़की, हल्द्वानी, रुद्रपुर, श्रीनगर आदि जगहों पर की है। ये आदेश लागू भी हो गया, लेकिन 7 जुलाई को पूर्व का आदेश निरस्त करते हुए निगम प्रबंधन ने सभी की तैनाती निगम मुख्यालय में ही कर दी। पूर्व प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष गणेश गोदियाल ने बीकेटीसी के सदस्य की ओर से उन पर लगाए गए भ्रष्टाचार के आरोपों की जांच एसआईटी और उच्च न्यायालय के अवकाश प्राप्त न्यायाधीश की देखरेख में गठित कमेटी से कराए जाने की मांग की है। इसके साथ ही गोदियाल ने सहकारिता, उच्च शिक्षा और चिकित्सा मंत्री डॉक्टर धन सिंह रावत पर लगे आरोपों की जांच की मांग की है। इस संबंध में रविवार सुबह उन्होंने मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी से मुलाकात की है और उन्हें पत्र सौंपा है। उन पर मंदिर समिति के एक वर्तमान सदस्य की ओर से 2012 से वर्ष 2017 के बीच उनकी अध्यक्षता वाली मंदिर समिति पर विभिन्न अनियमितताओं के आरोप भी लगाए हैं। राष्ट्रपति पद की उम्मीदवार द्रौपदी मुर्मू का जॉली ग्रांट स्थित Dehradun एयरपोर्ट पर भव्य स्वागत होगा। प्रदेश बीजेपी संगठन ने स्वागत की सारी तैयारियां कर ली हैं। मुर्मू 11 जुलाई को Dehradun आएंगी। एयरपोर्ट पर स्वागत कार्यक्रम के बाद मुर्मू बीजापुर स्थित राज्य अतिथि गृह पहुंचेंगी। यहां पर कुछ समय विश्राम के बाद वो मुख्यमंत्री आवास स्थित मुख्य सेवक सदन में आएंगी। पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष मदन कौशिक ने सभी सांसदों और विधायकों को 11 जुलाई को समय पर Dehradun पहुंचने के निर्देश दिए हैं।